Hello students, welcome to my new video. इस वीडियो में लेकर आ गया हूँ कक्षा 9वीं विषय हिंदी त्रैमासिक परीक्षा वायरल पेपर का 3 अंक के प्रश्न उत्तर हम का वीडियो मैं यहाँ पर लेकर आ चुका हूँ। तो इसके साथ ही हम आपके लिए सभी अंक के प्रश्न उत्तर इसी तरह हम अपलोड कर देंगे। तो आपको जो है उनके जो हल देखना है तो आपको प्ले लिस्ट में जो है वीडियो मिल जाएंगे। प्ले लिस्ट के लिंक जो है आपको डिस्क्रिप्शन में दे दी गई है और टेलीग्राम पर आप सब्सक्राइब कर लेना, वहाँ पर आपको पीडीएफ जो है मिल जाएगी। चलिए अब हम शुरू करते हैं। तो छात्रों इन प्रश्नों को जो आपको जरूर से याद कर लेना है, आपको परीक्षा में देखने को मिल सकते हैं। पहला क्वेश्चन आपको दिया गया है, कहानी और उपन्यास में तीन अंतर लिखे। तो देखिए यहाँ पर आपको कहानी और उपन्यास में अंतर लिखना है। तो देखिए छात्रों, पहला अंतर हम देखते हैं, कहानी का कथानक संक्षिप्त और किंतु उपन्यास का कथानक जो है विस्तृत होता है। मतलब कि जो कहानी होती है वह संक्षिप्त में होती है, लेकिन उपन्यास जो होता है बहुत बड़ा होता है। दूसरा हम देखते हैं, कहानी में पात्र संख्या, पात्र यानी कि जि-, जि-, जितने रोल, रोल रहते हैं, रोल क्या होते हैं कम होते हैं, लेकिन परंतु उपन्यास में जो है रोल बहुत अधिक होते हैं। नंबर तीसरा, कहानी एक बैठक में पढ़ सकते हैं लेकिन उपन्यास नहीं। मतलब कि देखिए आप कहानी को जो है एक बार में ही समाप्त कर सकते हो। आपने एक बार कहानी पढ़ने के लिए बैठा तो आप तुरंत उसे पढ़कर समाप्त कर सकते हो, लेकिन उपन्यास जो है आप थोड़ा थोड़ा करके पढ़ते हो, वे इतनी जल्दी समाप्त नहीं होते। चौथा हम देखते हैं, कहानी में चरित्र चित्रण व प्रकृति चित्रण अति संक्षिप्त में परंतु उपन्यास में व्यापक रूप में होता है। तो छात्रों ये था आपका कहानी और उपन्यास में अंतर। अब देखते हैं छात्रों, हम यहाँ पर आपको दूसरा क्वेश्चन दिया गया है, मेहमान थाली पत्नी इन संज्ञा शब्दों को वाक्य में प्रयोग कीजिए। यहाँ पर आपको जो इन शब्दों को जो है वाक्य में आपको प्रयोग करना है। तो देखिए पहले हम देखते हैं मेहमान, मेहमान का वाक्य में प्रयोग, विवाह की तैयारी हो, हो, हो रही थी, मेहमान आते जाते थे, है ना। यहाँ पर देखिए मेहमान शब्द का प्रयोग हुआ है, इस प्रकार से आप लिख सकते हैं। ब्राह्मणों को पीतल की थाली में भोजन दिया जाता है, ये देखिए थाली का यहाँ पर प्रयोग हो गया है। नंबर तीसरा हम देख लेते हैं, पत्नी को अर्धांगिनी माना जाता है। इसमें देखिए पत्नी का जो है वाक्य में प्रयोग यहाँ पर हो गया है। तो आपको इन्हें जो जरूर से याद कर लेना है, समझाता हूँ आपको याद करा रहा हूँ ताकि आप जो है आप भूल लेना।
क्या English बोलने से लगता है आपको डर? तो डरना बंद कीजिए और Doubtnut के English Speaking Course के साथ आज ही जुड़ जाइए, जहां English के टॉप एक्सपर्ट्स आपको हिंदी भाषा की मदद से English बोलना सिखाएंगे, वो भी एकदम बेसिक से। अगर आप English बोलने से हिचकिचाते हैं, अपने इंटरव्यू के लिए English सीखना चाहते हैं और अपने आप को English में हीरो बनाना चाहते हैं, तो ये कोर्स आपके लिए है। आज ही Doubtnut App पर आकर ये कोर्स खरीदिए और अपने English बोलने के सपने को।
तो स्टूडेंट्स देखिए यहाँ पर तीसरा क्वेश्चन आपको ये दिया गया है, कबीर ने ईश्वर को सब श्वासों का श्वास क्यों कहा है? तो इसको उत्तर आप देखेंगे, सब श्वासों का श्वास से कवि का तात्पर्य यह है कि ईश्वर जो है कण कण में व्याप्त है, है ना, जो मिट्टी का कण कण में व्याप्त है, पृथ्वी के हर कण कण में व्याप्त है, सभी मनुष्यों के अंदर है, सभी मनुष्य के अंदर है। जब तक मनुष्य की सांस होती तब तक ईश्वर की उनकी आत्मा में है। इस प्रकार जो कबीर ने ईश्वर को श्वासों का श्वास यहाँ पर कहा है।
चौथा क्वेश्चन हम यहाँ पर देख लेते हैं, वीर रस की परिभाषा जो है आपको उदाहरण से लिखना, तो देखिए इसको उत्तर हम देखेंगे। जब किसी रचना या वाक्य आदि से वीरता जैसे स्थायी भाव की उत्पत्ति होती है तो उसे वीर रस कहा जाता है। ये फिर आप इसकी एक और परिभाषा लिख सकते हैं, जब सा हृदय के हृदय में स्थित रौद्र नामक, है ना, जो वीर किसका, वीर का स्थायी भाव क्या होता है रोध, जब रौद्र नामक स्थायी भाव का आ, मतलब कि निष्पात होता है वहाँ पर क्या होता है वीर रस की उत्पत्ति होती है। तो इसका देखिए उदाहरण देख लीजिए आप, यहाँ पर देखिए वीर यानी कि देखिए यहाँ पर रौद्र रस आ रहा है। तो देखिए बुंदेलो हर बोलो के मुंह हमने सुनी कहानी थी, खूब लड़ी मर्दानी भे तो झांसी वाली रानी थी। देखिए इस लाइन को पढ़कर हमें ऐसा वीरता का प्रतीत हो रहा है कि जो महारानी लक्ष्मीबाई थी वह कितनी वीर थी, है ना। हमने उनकी कहानी सुनी थी और बहुत बहुत लड़ी थी वो और झांसी वाली रानी थी। हमें यहाँ पर वीरता का जो है अनुभव प्राप्त हो रहा है। पांचवा क्वेश्चन हमें यहाँ पर दिया है, सूरज का जो ब्याह कविता है आपके ब्रिज कोर्स की अध्याय एक, उसकी आपको प्रथम दो पंक्तियां यहाँ पर आपको लिखनी है। तो देखिए छात्रों, उड़ी एक अफवाह कि सूर्य की शादी होने वाली है, वर के विमल मोर में मोती उषा पिरोने वाली है, मोर करेंगे नाच गीत कोयल सुहाग के गाएगी, लता बिटप मंडप बितान से बंधन बर सजाएगी। इस लाइन को जो है आपको याद कर लेना है, बिल्कुल याद कर लेना है आपको, ठीक है। तो ये आपका हो जाएगा। अब छठा क्वेश्चन आपको दिया है, महाकाव्य और खंड काव्य में आपको तीन अंतर लिखना। तो देखिए छात्रों, महाकाव्य और खंड काव्य में अंतर हम देखते हैं। तो देखिए महाकाव्य का जो कलेवर होता है विशाल होता है, जबकि खंड काव्य का आकार जो है सीमित होता है। बिल्कुल कहानी कहानी और उपन्यास जैसे है, जैसे कहानी छोटी थी उपन्यास बड़ा था, वैसे आप इसका यहाँ पर अंतर ले सकते हैं कि जो महाकाव्य होते हैं बड़े होते हैं, लेकिन खंड काव्य जो होते हैं उनका आकार जो है सीमित होता है। तीसरा दूसरा क्वेश्चन, दूसरा अंतर हम यहाँ पर देखते हैं, महाकाव्य में जीवन का समग्र रूप का अंकन होता है, जबकि खंड काव्य में जीवन के किसी एक खंड या फिर एक घटना का पर चित्रण किया जाता है। नंबर तीसरा, महाकाव्य में श्रृंगार, वीर तथा शांत रस में से किसी एक की प्रधानता होती है, जबकि खंड काव्य में जो है अनेक जो है कई सारे होते हैं, लेकिन छोटे छोटे होते हैं ना, छोटा छोटा मिश्रण होता है खंड काव्य में सभी सभी रूपों का। चौथा हम देखते हैं महाकाव्य, देखिए यहाँ पर नाम दिया गया है आपको रामचरितमानस जो कि तुलसीदास जी द्वारा रचित है, कामायनी जो कि जयशंकर प्रसाद जी द्वारा रचित है, और खंड काव्य हम यहाँ पर देख लेते हैं मेघदूत ये कालिदास के द्वारा रचित है, और पंचवटी ये मैथिली शरण गुप्त के द्वारा रचित है। सातवां क्वेश्चन हम यहाँ पर देख लेते हैं छात्रों, आपको दिया गया है निम्नलिखित मुहावरों का अर्थ लिखकर यहाँ पर आपको वाक्य में प्रयोग करना है। तो देखिए पहला आपको दिया गया है, पहला मुहावरा आपको दिया गया है आंखों में धूल झोंकना। तो देखिए आंखों में धूल झोंकने का अर्थ होता है धोखा देना। प्रयोग हम देख लेते हैं, चोर अक्सर चोर अक्सर पुलिस की आंखों में धूल झोंक कर भा, भाग जाते हैं। दूसरा हम देख लेते हैं अपना उल्लू सीधा करना। अपना उल्लू सीधा करना का अर्थ होता है मतलब निकालना। तो इसको प्रयोग आप देख लेंगे, रमेश को अच्छे व बुरे से क्या लेन देना, भाई तो अब बस अपना उल्लू सीधा कर लेता है। तो छात्रों ये थे आपके आपके जो है 3 अंक के क्वेश्चन आंसर। तो अगले वीडियो में आपके लिए जो है 1 अंक और 4 अंक के भी यहाँ पर प्रश्न के उत्तर यहाँ पर आपके लिए ला दिए जाएंगे। तो वीडियो को लाइक बटन दबा देना, लाइक का टारगेट हम रखते हैं 5 लाइक, 5000 लाइक कर दोगे तो आपको जो है इसकी पीडीएफ यहाँ पर मिल जाएगी। मिलते हैं अगले वीडियो में।